नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। समीक्षा अधिकारी 2023 जिसका नोटिफिकेशन अक्टूबर माह के पहले सप्ताह में आ जाएगा, इसका टेस्ट नंबर थ्री है। Nexus GS की तरफ से लगातार ये टेस्ट सीरीज़ कराई जा रही है, आप इस टेस्ट सीरीज़ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर कराई जा रही है और फेसबुक पेज पर भी कराई जा रही है। इसके अलावा अगर आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है तो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है Nexus GS by Atul sir, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इस चैनल का लिंक मिल जाएगा। वैसे आप Nexus GS by Atul sir या Nexus GS को सर्च करेंगे तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा टेलीग्राम पर। तो ट्वेंटी थाउजेंड प्लस बच्चे इसमें इनरोल्ड हैं, पहले से ही ऐड हैं, आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए शुरुआत कर देते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन जो है महाभारत के फारसी अनुवाद के शीर्षक के बारे में है। तो महाभारत के फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या है? अनवार सुहैली, रजमनामा, हस्त बहिशत या फिर अयार दानिश। तो अकबर के आदेश से महाभारत के विभिन्न भागों का रजमनामा नाम से फारसी में अनुवाद फैज़ी के निर्देशन ने नकीब खां, बदायूनी तथा फैज़ी आदि विभिन्न विद्वानों के सम्मिलित प्रयत्नों से किया गया था। इसके अतिरिक्त बदायूनी ने रामायण का, फैज़ी ने लीलावती का, अबुल फजल ने काली आ, कालिया दामन का फारसी में अनुवाद किया था। तो अगर पूछा जाए कि महाभारत के फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या है तो ऑब्वियस सी बात है रजमनामा है। नेक्स्ट है, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने किया था? तो दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण जो किया था वो औरंगजेब ने किया था। दिल्ली के लाल किले के अंदर औरंगजेब ने संगमरमर की एक मस्जिद, मोती मस्जिद का निर्माण कराया था, क्योंकि शाहजहां ने अपनी योजना के अनुसार किले के अंदर मस्जिद का निर्माण न करवाकर किले के बाहर जामा मस्जिद का निर्माण कराया था। कहा जा सकता है कि औरंगजेब ने किले के अंदर मस्जिद की आवश्यकता का अनुभव कर मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? औरंगजेब होगा। नेक्स्ट है, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने 1665 में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? दिलेर खां, जय सिंह, जसवंत सिंह, शाइस्ता खां। करीब 1665 की बात है। 1665 के आरंभ में औरंगजेब ने राजा जयसिंह के नेतृत्व में एक विशाल सेना शिवाजी का दमन करने के लिए भेजी थी। जयसिंह कछवाहा शासक थे जो कि युद्ध और शांति दोनों कलाओं में निपुण थे। वह चतुर कूटनीतिज्ञ थे और उसने समझ लिया था कि बीजापुर को जीतने के लिए शिवाजी से मैत्री करना आवश्यक है। अतः पुरंदर के किले पर मुगलों की विजय और राजगढ़ की घेराबंदी के बावजूद उन्होंने शिवाजी से संधि की। पुरंदर की यह संधि करीब जून 1665 में हुई थी। तो अगर पूछा जाए कि किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने 1665 में पुरंदर की संधि पर साइन किए थे तो ऑब्वियस सी बात है जयसिंह के साथ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस परिवार ने सर्वप्रथम अकबर के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? तो किसने किए थे? ये आपका कछवाहों ने किए थे। आमेर का शासक राजपूत कछवाहा वंशी भारमल बिहारीमल अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाला पहला राजपूत शासक था और ये पहला राजपूत शासक भी था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। नेक्स्ट है, जिंदा पीर के नाम से कौन जाना जाता था? तो निम्नलिखित में से कौन जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? औरंगजेब जो कुछ दूसरों पर लागू करना चाहता था उसका वह स्वयं पर अभ्यास करता था। उसके व्यक्तिगत जीवन का जो नैतिक स्तर था काफ़ी ऊंचा था तथा वह अपने युग के प्रचलित पापों से दृढ़तापूर्वक अलग रहता था। तो इस प्रकार से कहा जा सकता है कि उसके समकालिक उसे शाही दरवेश समझते थे तथा मुसलमान उसे जिंदा पीर के रूप में मानते थे। तो अगर पूछा जाए कि जिंदा पीर के नाम से कौन जाना जाता था तो औरंगजेब जाना जाता था। नेक्स्ट है, किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सिजदा समाप्त कर दिया था? तो किसने समाप्त किया था? ये शाहजहां ने समाप्त किया था। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ लेख पर निम्नलिखित में किसका लेख मिलता है? तो किसका मिलता है? जहांगीर का मिलता है। प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के विषय में जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। इसकी रचना समुद्रगुप्त के संधि विग्रह सचिव हरिषेण ने की थी। कनिंघम के मतानुसार यह लेख जो है मूलतः कौशाम्बी में खुदवाया गया। अकबर ने इसे कौशाम्बी से मंगाकर इलाहाबाद के किले में स्थापित कराया। इस पर जहांगीर का एक लेख, रानी का अभिलेख और अशोक द्वारा कौशाम्बी के महामात्रों का संघ भेद रोकने के निर्देश भी खुदा है। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ लेख पर किसका लेख मिलता है? जहांगीर का लेख मिलता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका मकबरा भारत के बाहर स्थित है? तो जहांगीर का जो मकबरा है भारत के बाहर स्थित है, ये लाहौर में रावी नदी के किनारे शहादरा नामक स्थान पर स्थित है। इसकी जो मृत्यु हुई थी करीब 1627 में हुई थी और जहांगीर का जो मकबरा है नूरजहां ने बनवाया था। नेक्स्ट है, एक डच पर्यटक जिसने जहांगीर के शासन का मूल्यवान विवरण दिया है वो कौन था? तो फ्रांसिस्को पेल्सर्ट था जिसने जहांगीर के शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में किसने महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था? तो किसने किया था? अब्दुल कादिर बदायूनी ने इनका फारसी में अनुवाद किया था। नेक्स्ट है, तो ये रहे आपके 10 क्वेश्चंस जो आपके आज कराए गए हैं और 10 में से आपके कितने प्रश्न सही हैं ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अगर आप ये वीडियो जो है फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक हमारे पेज को लाइक कर लीजिए और अगर यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं आप लोग तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.